दोस्तों, यदि आप चाहते हैं ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन में नामांकन लेना स्पोर्ट राउंड के थ्रू, तो आपके लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय ने spot admission के लिए अपना जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया है। साथ में यहाँ पर ये भी डिटेल आ चुका है कि कहाँ कितने सीटें अवेलेबल है, किस सब्जेक्ट के लिए, वो भी डिटेल आप चेक कर सकते हैं। मैं पूरी जानकारी बताऊंगा कि किस प्रकार आप नामांकन प्रक्रिया को पूरा करवा सकते हैं। वीडियो को बस आपको अंत तक देखना है, पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर देना है। ऐसे लगातार अपडेट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है, ताकि आगे भी जो भी इस प्रकार का अपडेट होगा मैं आपको देने का काम करूंगा। इससे जुड़ी पूरी जानकारी के लिए आप गूगल में लिखेंगे online update S T M, online update S T M dot in का यह ऑफिशियल Website आएगा, इससे आपको ओपन करना है और नीचे जब आएंगे तो यहाँ पर एडमिशन वाले कैटेगरी में आपको मिल जाएंगे या यूनिवर्सिटी अपडेट में मिल जाएंगे Lnmu ug spot admission 2024 से 28, जिस पर क्लिक करना है। तमाम जानकारी आप यहाँ से समझ सकते हैं। इसका लास्ट डेट जो है 3 अगस्त तक रखे गए हैं। 29 जुलाई से ये प्रक्रिया आपके शुरू हो रही है। बाकी इंपॉर्टेंट लिंक में Online Apply का भी लिंक मिल जाएगा, वैकेंट सीटों की डिटेल देख सकते हैं और spot admission का नोटिफिकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए कुछ पहले बेसिक जानकारी बताते हैं कि नामांकन कौन ले सकते हैं, कैसे नामांकन प्रक्रिया होगा, पूरी जानकारी समझिए। नोटिफिकेशन आज के डेट में ही ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय ने जारी किया है। यहाँ पर देखेंगे सेवा में जो भी प्रधानाचार्य है, सभी अंगभूत एवं संबद्ध महाविद्यालय है ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय का, उनको ये लिखा गया है। इसमें विषय देखेंगे 4 वर्षीय स्नातक प्रथम सेमेस्टर कला विज्ञान एवं वाणिज्य प्रतिष्ठा सत्र 2024 से 28 में ऑनलाइन आवेदन किए हुए छात्र छात्राओं का spot admission मेजर एवं माइनर विषयों में परिवर्तन करने एवं पूर्व में ऑनलाइन आवेदन से वंचित छात्र छात्राओं को ऑनलाइन आवेदन कर spot admission लेने के संबंध में ये नोटिफिकेशन जारी किया है। अब यहाँ पर समझिए दो तीन कारण इनके द्वारा बताया गया है कि पहला कारण कि जो पूर्व में Online Apply किए हैं जो कैंडिडेट जिनका नामांकन नहीं हो सका है, कारण क्या है कि बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट है जिसमें सीटें है ही नहीं, क्योंकि सीटों से कई गुना ज़्यादा स्टूडेंट ने आवेदन किया है। तो जो अब पूर्व में आवेदन किए हैं उन सीटों पर अगर आपकी आवेदन नहीं हो पाई है, सीटें नहीं होने के कारण, तो आपको घबराना नहीं है। आप स्लाइड अप ऑप्शन जिसमें आप अपने विषय को परिवर्तन कर सकते हैं। अब दूसरा चीज, वैसे बच्चे जो पूर्व में ऑनलाइन आवेदन कर ही नहीं पाए हैं तो उनको ऑनलाइन आवेदन कर कर spot admission में भाग लेने के मौका यहाँ पर दिए गए हैं। यहाँ पर विषय आप तो देख लिया। अब यहाँ पर बताया गया कि महाशय उपयुक्त विषय के संबंध में निर्देशानुसार सूचित करना है कि चार वर्षीय स्नातक प्रथम सेमेस्टर कला विज्ञान एवं वाणिज्य सत्र 2024 से 28 हेतु द्वितीय चयन सूची से नामांकन के उपरांत कई विषयों में कुछ ही सीट रिक्त रह गई है, जिसकी सूची जो है विश्वविद्यालय के वेबसाइट पर उपलब्ध करवा दी गई है। जो भी छात्र छात्राएं चाहते हैं छात्र हित के लिए जो स्पोर्ट राउंड एडमिशन प्रक्रिया है वो पूरी तरीके से शुरू की जाए और वो spot admission निम्न तरह से जो है आप करवा सकते हैं। सबसे पहला चीज़ बताया गया और नामांकित आवेदित छात्र छात्राएं विश्वविद्यालय पोर्टल से आप जो है स्पोर्ट राउंड में पहले आओ पहले पाओ नीति के आधार पर रिक्त सीट के विरुद्ध उनतीस सात दो हज़ार चौबीस से तीन अगस्त 2024 तक आप किसी भी महाविद्यालय में जाकर जहां सीटें बची हुई है आप वहां नामांकन ले सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा कि ऑनलाइन इनके पोर्टल पर जाकर एक सिलेक्शन लेटर है जो आपको डाउनलोड करना होगा, जो 29 तारीख का इसका जो लिंक है 11 बजे ये एक्टिव कर दिए जाएंगे, ये ध्यान रखिएगा। तो ये उनके लिए है जो बच्चे पूर्व में आवेदन कर चुके हैं, वो डायरेक्ट आप लॉगिन कर कर इसे डाउनलोड कर पाएंगे और 29 तारीख से 3 अगस्त के बीच में आप जिस भी विद्यालय में चाहे, जिस भी महाविद्यालय में आपकी इच्छा होगी, आप जाकर नामांकन करवा सकते हैं। यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, कुछ विषय यथार्थ जो जंतु विज्ञान है, इतिहास है, हिंदी है, ये तीन सब्जेक्ट है जिसमें सीटें नहीं है, क्योंकि स्टूडेंट की संख्या काफ़ी ज़्यादा होने के कारण ये सीटें ऑलरेडी पैक हो चुके हैं। तो पूर्व में जो कैंडिडेट इन विषयों को अगर उन्होंने मेजर सब्जेक्ट में दिया है तो उससे आप परिवर्तन कर सकते हैं, वो परिवर्तन भी इसी डेडलाइन के बीच होगी। इसे स्लाइड अप इन्होंने नाम दिया है, स्लाइड अप कर सकते हैं, जिसमें आपकी ये विषय परिवर्तन हो जाएगी। परिवर्तन करने के बाद पुनः आपको जो है अपना सिलेक्शन लेटर डाउनलोड करना है और जिस विद्यालय में आपकी इच्छा होगी जाकर नामांकन कराना, कॉलेज में जाकर आप नामांकन प्रक्रिया को पूरा करवा सकते हैं। अब अगला पॉइंट बताया गया है कि B A B S C B com में जो बच्चे सत्र 2024 से 28 में नामांकन लेना चाहते हैं लेकिन किसी कारणवश उनके द्वारा ऑनलाइन आवेदन नहीं किया गया था, तो आपको क्या है कि ये मेजर कुछ विषय है, इसको छोड़कर बाकी आप कोई भी विषय में आप चाहे तो आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए भी आपको जो है 29 तारीख से 3 अगस्त के बीच में पोर्टल पर जाकर आवेदन कर देनी है। आवेदन करने के बाद आपको भी अपना सिलेक्शन लेटर डाउनलोड करना है और जहां भी सीटें खाली है वहां जाकर आप नामांकन प्रक्रिया को पूरा करा सकते हैं। अगला पॉइंट बताया गया है कि अनामांकित छात्र छात्राओं को ऑनलाइन आवेदन भरते समय यदि किसी भी प्रकार की त्रुटि हो गई हो तो ऐसे सभी विद्यार्थी जो है ये त्रुटि को भी सुधार स्पोर्ट राउंड एडमिशन के समय में ही आप करवा सकते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर तीन चार पॉइंट इन्होंने बताया है। इसके अलावा बताया कि सभी विषयों में रिक्त जो भी सीटें हैं वो सीट उपलब्ध रहने पर ही आपका सिलेक्शन लेटर जो है वो डाउनलोड होगा, ये ध्यान रखिएगा। सीट भर जाने पर सिलेक्शन लेटर डाउनलोड नहीं हो पाएगा। इसको लेकर प्रधानाध्यापक को अनुरोध किया गया है कि जो बच्चे चाहते हैं spot admission में नामांकन लेना, तो आप सभी को बस यही करना है कि आपको अपना सिलेक्शन लेटर डाउनलोड करना है और जहां भी आपको सीटें लगती है खाली, वहां जाकर आप नामांकन प्रक्रिया को पूरा करवा लेंगे। नामांकन कराते समय सभी डॉक्यूमेंट को भी ले जाना है और सभी डॉक्यूमेंट की सत्यापन की जाएगी। जांच होने के बाद ही आपकी जो है नामांकन प्रक्रिया को पूरा करा ली जाएगी। उसके बाद नामांकित छात्र छात्राओं का जो अपडेट का काम है वो 5 अगस्त 2024 शाम 4 बजे तक जो है यह अनिवार्य रूप से कर दिया जाएगा, जिससे पता चलेगा कि कितने बच्चों ने नामांकन कराया, अभी भी कितने सीटें बची हुई है। नोट में एक पॉइंट इन्होंने बताया है कि प्रधानाचार्य को निर्देशित किया जाता है कि स्पॉट राउंड के तहत जो डाउनलोडेड सिलेक्शन लेटर है इसके बिना किसी भी छात्र छात्राओं का नामांकन नहीं लेंगे। अगर सीट से अधिक नामांकन लेते हैं तो राज्य आदेश का उल्लंघन माना जाएगा एवं इसकी सूचना राज्य सरकार को दी दे दी जाएगी। तो मतलब सीधा है कि सिलेक्शन लेटर आपको डाउनलोड करना ही होगा और सिलेक्शन लेटर तभी डाउनलोड होगा जब सीटें बची रहेगी, ये भी आप ध्यान रखिएगा। तो आइए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे पता करेंगे कि कितने सीटें बची हुई है। बाकी Online Apply स्टार्ट जो होगा तो इसका भी लिंक यहीं पर मिल जाएगा, यहीं से डाउनलोड कर पाएंगे अपना सिलेक्शन लेटर भी और Online Apply भी कर पाएंगे। सीटें की डिटेल देखने के लिए वैकेंट सीट डिटेल के सामने आपको क्लिक करना है, आपके सामने ये डिटेल खुल जाएगी। अब देखिए इसमें जो है अलग अलग आपको कॉलेज का नाम है और साथ में विषय का नाम आपको देखने को मिलता है। अब आपको देखना है कि मान लीजिए किसी को आर्ट में नामांकन लेना है तो आर्ट में ये ए I H culture ये सब्जेक्ट है जिसमें ये कॉलेज का नाम है ए पी एस एम जो कि बरौनी का है, जिसमें पंचानवे सीटें खाली है, तो आपको लेना है तो आप यहाँ ले सकते हैं। किसी को साइंस में नामांकन लेना है मान लीजिए केमिस्ट्री में, तो ये कॉलेज है जहाँ पर इतने सीटें हैं। बोटनी में चाहिए तो बोटनी में ये कॉलेज है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये बरौनी डिस्ट्रिक्ट का कॉलेज का लिस्ट है। इसी तरीके से मान लीजिए आपको बरौनी में नहीं चाहिए, आपको दरभंगा डिस्ट्रिक्ट वाले कॉलेज में नामांकन चाहिए, तो आप देख लीजिए कॉलेज का यहाँ पर नाम है, जो भी कॉलेज में नामांकन चाहिए कहाँ कितने सीटें हैं आप देख पाएंगे। देखिए यहाँ पर क्या है कि सीएम कॉलेज दरभंगा में अभी भी आर्ट स्ट्रीम में भी काफ़ी अधिक सीटें देख पाएंगे कि खाली दिखा रहा है। तो कोई कोई ऐसे कॉलेज है जहाँ पर सीटें हैं, आप जाकर वहाँ पता करिए और जाकर नामांकन करवा सकते हैं। ये वैकेंट सीटों की डिटेल इनके द्वारा दी गई है, आप एक बार देखकर आप जाकर नामांकन प्रक्रिया को पूरा करा सकते हैं। तो हमने ओवरऑल पूरी जानकारी आपको बता दिया। बाकी जब इसका लिंक एक्टिव होगा तो मैं एक सिलेक्शन लेटर कैसे डाउनलोड करना है उसके बारे में डिटेल वीडियो बनाऊंगा। अगर आप चाहते हैं ये सिलेक्शन लेटर के ऊपर डिटेल वीडियो देखना तो आप कमेंट करिए और साथ में आप हमें डिटेल प्रोवाइड कर सकते हैं। डिटेल देने के लिए मैं एक नंबर दे रहा हूँ, नब्बे साठ सड़सठ उनतीस पैंसठ पर आपने Online Apply जो किया होगा तो आपको जो आईडी पासवर्ड मिला है वो डिटेल आप हमें ज़रूर भेज दीजिएगा, ताकि जैसे ही इसका लिंक एक्टिव हो मैं प्रॉपर एक वीडियो बनाकर, जैसे सब्जेक्ट को परिवर्तन भी करना है तो कैसे करना है, सिलेक्शन लेटर कैसे डाउनलोड करना है, ये सभी चीज़ें मैं अगले वीडियो में आपको बता दूंगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।